धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे। MadanMohan Tarun द्वारा रचित एवं उन्हीं के द्वारा पठित। अर्जुन की तपस्या, भाग 25। अर्जुन के तप से उनके कठिन व्रत से प्रसन्न हुए देवराज इंद्र। कहा उन्होंने, दिव्य दुर्लभ दैवी एवं पृथ्वी लोक के प्राणियों की प्राप्ति के लिए असंभव दिव्यास्त्रों के ज्ञान एवं धारण के योग्य हो तुम अर्जुन। अवश्य तुम्हें दूँगा यह दुर्लभ विज्ञान, किंतु यह तभी संभव होगा यदि तुम स्वर्ग में ही रहो, कभी भी लौट कर नहीं जाओ पृथ्वी पर। वैसे भी स्वर्ग से नहीं है दिव्य स्थान कोई ब्रह्मांड में, यहाँ देवताओं की तरह ही निवास करो। सुख की जो भी कल्पना हो सकती है वह सब कुछ प्राप्त करो। सुनकर कहा अर्जुन ने, देवराज, आपने मुझे दिव्यास्त्रों के योग्य समझा, आभारी हूँ, किंतु मेरे लिए स्वर्ग में रहना नहीं होगा संभव सदा के लिए। जो भी मैंने सीखा है, जो भी सीखना चाहता हूँ, सब है मेरे भाइयों, माता, पत्नी और अन्य प्राणियों की रक्षा के लिए साध्य। मेरा पूरा परिवार हो आरक्षित पड़ा पृथ्वी पर और स्वर्ग में सुख भोगूं पड़ा पड़ा। इतना लोभी नहीं हूं मैं, मेरे लिए मुझसे अधिक है मेरे परिवार का सुख। अब मुझे आज्ञा दें, करें मेरी प्रणति स्वीकार, मैं पुनः पृथ्वी लोक चला। सुनकर अर्जुन की बातें अभिभूत हो गए देवराज। औरों के सुख के लिए जो छोड़ दे स्वर्ग सुख, ऐसा विशाल हृदय मनुष्य इसके पहले नहीं देखा। बोले, तुम सफल हुए चरित्र और चारित्र्य की परीक्षा में भी। धन्य है तुम्हारा समर्पण अपने परिवार और पृथ्वी के दुखी प्राणियों की सेवा के प्रति। तुम में असाधारण बल ही नहीं, उच्च हैं तुम्हारे जीवन के मानदंड। धर्म और सत्य की धुरी है तुम्हारा चिंतन, मनन और जीवन का आधार। अवश्य दिव्यास्त्र होंगे तुम्हारे पास, तुमसे इनका नहीं होगा दुरुपयोग। किंतु एक परामर्श है मेरा, तुम प्राप्त करो पहले पाशुपतास्त्र, जो है केवल देवाधिदेव महादेव के पास। <clears throat> यह दिव्यास्त्र समस्त अस्त्रों में महान है, नहीं है इससे बड़ा कोई और साध्य। तुम मुझे लगते हो इसके पात्र। करो महादेव को प्रसन्न अपने तप से। मुझे विश्वास है प्राप्त होगा वह तुम्हें कठिन परीक्षा के पश्चात। उसके बाद मैं स्वयं दूँगा तुम्हें अन्य ज्ञान। कहा अर्जुन ने, स्वीकार है मुझे आपकी सलाह। आज ही से मैं आरंभ करूँगा जीवन का यह नया अध्याय। सुनकर लौट गए प्रसन्न देवराज और आरंभ किया अर्जुन ने अपने विरल, असाधारण, कठिनतम तप का नूतन अध्याय।